प्रिय विद्यार्थियों, बीए पाठ प्रथम भूगोल विषय के प्रथम प्रश्न पत्र के अंतर्गत आज हम भौतिक भूगोल में भूसंचलन अर्थात Earth Movements के बारे में पढ़ेंगे। Earth Movements भूतल का विहंगावलोकन किया जाए तो उच्चावच स्थित अथवा अपरिवर्तनशील लगते हैं, परंतु यदि सूक्ष्म दृष्टि से देखा जाए तो उनकी परिवर्तनशीलता स्पष्ट हो जाती है। वास्तव में परिवर्तन प्रकृति का नियम है। पृथ्वी के भूगर्भिक इतिहास के अध्ययन से उसके अंदर तथा बाहर महान परिवर्तन के उदाहरण मिलते हैं। ये परिवर्तन दो तरह के होते हैं, दीर्घकालीन परिवर्तन और अल्पकालीन परिवर्तन। दीर्घकालीन परिवर्तन इतनी मंद गति से होते हैं कि मनुष्य को उसका आभास भी नहीं होता, जैसे पर्वतों का निर्माण। इसके विपरीत आकस्मिक परिवर्तन कुछ सेकंडों या कुछ मिनटों में होते हैं। परिणामस्वरूप मनुष्य उसका आभास आसानी से कर लेता है, जैसे ज्वालामुखी तथा भूकंप इसके प्रमुख उदाहरण हैं। भूतल पर परिवर्तन लाने वाले बलों का आगमन दो स्रोतों से होता है। पृथ्वी के आंतरिक भाग से उत्पन्न होने वाले बलों को हम अंतर्जात बल के नाम से जानते हैं। इन बलों द्वारा भूतल पर असमानताओं का सूत्रपात होता है। पृथ्वी की सतह पर उत्पन्न होने वाले बलों को हम बहिर्जात बलों के नाम से जानते हैं। इन्हें समतल स्थापक बल भी कहते हैं। ये बल पृथ्वी के अंतर्जात बलों द्वारा भूतल पर उत्पन्न विषमताओं को दूर करने में सतत प्रयत्नशील रहते हैं। अंतर्जात बल पृथ्वी के आंतरिक भाग से उठने वाले बल को अंतर्जात बल कहते हैं। इस बल से पृथ्वी में दो तरह के संचलन होते हैं, क्षैतिज अर्थात हॉरिजॉन्टल मूवमेंट्स, एक होता है लंबवत संचलन अर्थात वर्टिकल मूवमेंट्स। इन संचलनों द्वारा भूतल पर अनेक विषमताओं का सूत्रपात होता है, जिस कारण भूतल पर तरह तरह के उच्चावचों का निर्माण होता है, जैसे पर्वत, पठार, मैदान, भ्रंश इत्यादि। भूकंप तथा ज्वालामुखी की क्रियाएं भी अंतर्जात बल की ही परिचायक होती हैं। इन्हें आकस्मिक अंतर्जात बल के नाम से जाना जाता है। अंतर्जात बलों के उत्पन्न होने की क्रिया तथा कारणों के विषय में हमें कम जानकारी प्राप्त होती है, क्योंकि इसका संबंध भूगर्भ से है। सामान्य रूप से अंतर्जात बलों की उत्पत्ति के संभावित कारणों में पृथ्वी के आंतरिक भाग में तापीय विषमता तथा शैलों का सिकुड़ना तथा फैलना ही सत्य के अधिक करीब लगता है। शैलों में संकुचन प्राय भूगर्भ में तापीय अंतर के कारण होता है। इस तरह तापीय अंतर के कारण चट्टानों में फैलाव तथा संकुचन के कारण उनमें स्थानांतरण तथा समायोजन भी कभी-कभी इतनी तीव्र गति से होता है कि पृथ्वी के अंदर गतियां उत्पन्न हो जाती हैं। तीव्रता के आधार पर अंतर्जात बलों को दो भागों में विभाजित किया जाता है, आकस्मिक संचलन तथा पटल विरूपणी संचलन। आकस्मिक संचलन, आकस्मिक अंतर्जात बलों द्वारा उत्पन्न संचलन को इसके अंतर्गत रखा जाता है। इसमें उत्पन्न घटनाएँ आकस्मिक होती हैं तथा अचानक ही इनके द्वारा भूतल के ऊपर तथा निचले विनाशकारी परिवर्तन होते हैं। आकस्मिक संचलन के प्रमुख कारण भूकंप तथा ज्वालामुखी क्रियाएँ होती हैं। ज्वालामुखी क्रिया के विस्फोट द्वारा अचानक भारी परिवर्तन हो जाते हैं। लावा का धरातल के नीचे sill, dyke, batholith, laccolith, phacolith, lopolith आदि के रूप में प्रवेश होता है। धरातल के ऊपर लावा के प्रवाह के कारण लावा पठार, लावा मैदान, विभिन्न प्रकार के शंकु आदि का निर्माण होता है। भूकंप के कारण कुछ क्षणों के अंदर ही भूतल का झील, सागर आदि का निर्माण हो जाता है। पटल विरूपणी। पटल विरूपणी संचलन के अंतर्गत पृथ्वी के आंतरिक भाग से उत्पन्न होने वाली लंबवत तथा क्षैतिज दोनों गतियों को सम्मिलित किया जाता है। पटल विरूपणी बल मंद गति से कार्य करते हैं तथा इनका प्रभाव हजारों वर्षों बाद परिलक्षित होता है तथा वृहदकार स्थल रूपों का निर्माण होता है। क्षेत्रीय विस्तार की दृष्टि से इस संचलन को दो वर्गों में विभाजित किया जाता है, महादेशीय संचलन तथा पर्वत निर्माण संचलन। महादेशीय संचलन जिसका अर्थ होता है उत्पत्ति, दो शब्दों से मिलकर बना है। इस संचलन से महाद्वीपों में उत्थान तथा अवतलन एवं निर्गमन तथा निमज्जन क्रियाएँ होती हैं। ये दोनों क्रियाएँ लंबवत संचलन की परिचायक होती है। दिशा के आधार पर इसे पुनः दो वर्गों में विभाजित किया जाता है, ऊपरमुखी संचलन एवं अधोमुखी संचलन। ऊपरमुखी संचलन, इस संचलन के कारण महाद्वीपों में दो तरह के उत्थान होते हैं। प्रथम वर्ग में महाद्वीपीय भाग या उनका कोई भाग अपनी समीपी सतह से ऊंचा उठ जाता है, इसे उत्थान या उभार कहते हैं। दूसरे वर्ग में महाद्वीप का तटीय भाग सागर तल से जो पहले जलमग्न था ऊपर उठ जाता है, उसे निर्गमन कहते हैं। अधोमुखी संचलन, इस संचलन के अंतर्गत महाद्वीपीय भाग में दो तरह के दशाव होते हैं। प्रथम भाग में स्थल का भाग स्थानीय या प्रादेशिक रूप से अपनी समीपी सतह से नीचे धंस जाता है, इस क्रिया को अवतलन कहते हैं। दूसरे रूप में स्थलखंड सागर तल से नीचे चला जाता है तथा जलमग्न हो जाता है, इस क्रिया को निमज्जन कहते हैं। अवतलन की क्रिया तटीय भाग या महाद्वीपीय के बीच कहीं हो सकती है, परंतु निमज्जन की क्रिया तटीय भागों या सागरीय भागों में ही होती है। पर्वतीय संचलन। ओरोजेनेटिक शब्द ग्रीक भाषा के ओरोज, जिसका अर्थ है जेनेसिस, जिसका अर्थ है उत्पत्ति, दो शब्दों से मिलकर बना है। इसे संस्कृत में पर्वतन बल या पर्वतन भी कहते हैं। पर्वतन बल के अंतर्गत प्राय क्षैतिज रूप से कार्य करता है, अतः इसे क्षैतिज बल या स्पर्श रेखीय बल भी कहते हैं। यह बल दो रूपों में कार्य करता है। जब दो बल विपरीत दिशाओं में कार्य करते हैं तो उससे तनाव की स्थिति उत्पन्न होती है और इसे तनावमूलक बल कहते हैं। तनाव के कारण धरातल पर भ्रंश और दरारें उत्पन्न होती हैं, चटकनें उत्पन्न होती हैं। जब बल आमने सामने कार्य करता है तो उसे संपीड़न कहते हैं। इस संपीड़नात्मक बल भी कहा जाता है। इससे धरातलीय चट्टानों में संवलन तथा वलन पड़ जाते हैं। भूपटलीय बंकन या मुड़ाव। जब क्षैतिज संचलन आमने सामने कार्य करता होता है तो धरातलीय चट्टानों में बंकन या मुड़ाव की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। यह मुड़ाव दो रूपों में होता है, संवलन तथा वलन। संवलन का प्रभाव दूर तक विस्तृत क्षेत्रों में होता है। इसके अंतर्गत भूतल या विस्तृत भाग या तो ऊपर उठ जाता है या नीचे धंस जाता है। यह क्षैतिज संचलन के कारण उत्पन्न संपीड़न के कारण धरातल का बीच का भाग गुंबद के रूप में ऊपर उठ जाता है, जिसे उत्संवलन कहते हैं। और जब धरातली भाग नीचे की ओर मुड़कर धंस जाता है तो, तो उसे बेसिन या गड्ढे का निर्माण होता है, उसे अवसंवलन कहते हैं। जब धरातली चट्टान में ऊपर उठने या नीचे धंसने की क्रिया हजारों किलोमीटर की लंबाई में होती है तो उसे वृहद संवलन कहते हैं। पृथ्वी के अंतर्जात बलों द्वारा उत्पन्न क्षैतिज संचलन द्वारा जब भूपटलीय चट्टानों में संपीड़न की स्थिति उत्पन्न होती है तो चट्टानों में लहरनुमा मोड़ उत्पन्न हो जाते हैं। इस तरह के मोड़ों को वलन कहा जाता है। वलन के कुछ भाग ऊपर उठ जाते हैं और कुछ भाग नीचे धंस जाते हैं। ऊपर उठे हुए भागों को अपनति तथा नीचे धसे हुए भागों को अभिनति के नाम से संबोधित किया जाता है। वास्तव में वृहद वलन संवलन का ही लघु रूप होता है। प्रत्येक वलन में दोनों दो ओर के भागों में वलन की भुजाएं होती हैं। वलन के दोनों भुजाओं के बीच अपनति के उच्चस्थ या अभिनति के निम्नस्थ भाग से गुजरने वाली कल्पित रेखा को वलन की या वलन का अक्ष कहा जाता है। अपनति और अभिनति के आधार पर अपनति अक्ष और अभिनति अक्ष दो प्रकार के वलन अक्ष होते हैं। वलन के मध्य में स्थित कल्पित तल को अक्षीय तल कहते हैं। इस तरह पुनः अपनति अक्षीय तल तथा अभिनति अक्षीय तल को अलग किया जा सकता है। किसी भी स्थल की संरचना को समझने के लिए नति तथा नतिलंब दोनों शब्दों को अर्थ जानना आवश्यक होता है। नति, नमन या डिप।
परतदार या रूपांतरित चट्टानों के रूप में प्राय क्षैतिज तल के सहारे कुछ अंश का कोण बनाते हुए क्षैतिज रेखा के साथ झुके रहते हैं। इस तरह के झुकाव को स्तर का नति या डिप कहा जाता है। नति दो बातें स्पष्ट होती है। प्रथम तो नति चट्टानों की परत तथा क्षैतिज तल के बीच के ढाल के कोण को प्रदर्शित करती है। दूसरी यह स्तर के नीचे की ओर ढाल की दिशा को बताती है। उदाहरण के लिए यदि किसी चट्टान के क्षैतिज तल के सहारे साठ डिग्री कोण का झुकाव है तथा ढाल की दिशा दक्षिण, तो इस स्तर की नति को इस तरह प्रदर्शित किया जाएगा। नतिलंब। नति के साथ समकोण बनाने वाली रेखा को उस झुके हुए स्तर पर नतिलंब कहते हैं। यह सदैव नति के साथ नब्बे डिग्री का कोण बनाती है। अपनति। अंतर्जात बल के कारण क्षैतिज संचलन द्वारा चट्टानों के स्तरों में सिकुड़न के कारण उत्पन्न वलन को जो ऊपर उठ जाता है उसे अपनति कहते हैं। अभिनति। क्षैतिज संचलन तथा क्षैतिज संचलन द्वारा उत्पन्न वलन का जो भाग नीचे की ओर मुड़कर धंस जाता है उसे अभिनति कहते हैं। समपनति। वलित पर्वतीय क्षेत्रों में समपनति सम प्लस अपनति देखने को मिलती है। यह एक वृहद अपनति के अंतर्गत कई छोटी छोटी अपनतियां एवं अभिनतियां मिलती हैं तो उस आकृति को समपनति कहा जाता है। समभिनति। असमान संपीड़न के कारण जब एक वृहद अभिनति के अंतर्गत कई छोटी छोटी अभिनतियां तथा अभिनतियां बन जाती हैं तो उसे अभिनति को समभिनति के नाम से पहचाना जाता है।